अगर आपको मसीन लर्निंग इंजिनियर बनना है बिल्कुल फ्री में मैं इस वीडियो में ऐसे कोर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जो की काफी अच्छे-चे प्लेटफॉर्म्स के हैं जैसे आईबियम के कोर्सेज आपके फिर सोलो लर्न के कोर्सेज फिर कैगल के कोर्सेज मैं इन सब के बारे में डिसकस करने वाला हूँ उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको मसीन लर्निंग इंजिनियर क्यों बनना चाहिए या फिर आप क्यों बनना चाहते हैं तो जो पहला प गाउर गोस्केर्मक पर 2016 सोना तक हो सकती है और आप और बडी ग्रक्राइध मैं बात कर लेते हैं आपको एक मसीन इंजिनियर का सेटिप्रेट पाना जरूरी है जौब तो एक आपके पस रूर्ट है तो आपको job मिल जाएगे जैसे कि आपने यार एक news सुना ही होगा Tesla के बारे में Tesla doesn't require any college degree अगर आप Tesla में job करने जाते हो आप वहाँ पर job करना चाहते हो आपके पास भले ही college की degree नहीं है बट आपके पास अगर required skills है तो वहाँ पर आपको job मिल सकती है तो ऐसा होने वाला है अभी revolution आएगा I guess क्योंकि अभी college degree का जादे कोई मतलब रह नहीं गया है हम college में भी क्या ही पढ़ते हैं हम college के बाहर जो online classes करते हैं जो hackathons में participate करते हैं वहाँ से maximum skills require करते हैं तो यार अब हम बात करने जा रहा है कि आपको कहां कहां से सीखना चाहिए कौन-कौन से platforms हैं जो free में course provide करते हैं और वहाँ से आप machine learning engineer बन सकते हो तो guys सबसे पहले आपको python programming language सीखना होगा python programming क्यों क्योंकि python सबसे ज्यादा favored है बहुत सारे data scientist और machine learning engineer python को ही favor करते हैं तो अगर आपको python programming language सीखनी है तो यह website है solo learn इसका आप android version application या फिर आप apple store पे भी इसका आपको मिल जाएगा और web पे भी website चलती है तो solo learn क्या एक website है यहाँ पे आप python का free course कर सकते हो इस course को आप complete करते हो course की सबसे important बाते मैं बता दूँ आपको यहाँ पे quizzes होने वाले हैं ऐसा नहीं है कि आप course simple पढ़के आप pass कर जाओगे नहीं आपको quizzes में participate करने होंगे quizzes कैसे होते हैं आप course जैसे जैसे करते रहते हो वैसे वैसे आपको quizzes में भी participate करना होता है अगर आप course को complete करते हो तो आपको certificate आप completion भी मिलेगा तो यहाँ पे certificate भी आपको मिल जाएगा और course भी काफी अच्छा है आप सबसे पहले क्या करना है मशीन लेंग इंजिनियरिंग आप सबसे पहले क्या करना है आप जाना चाहते हो मशीन लेंग सीखना चाहते हो तो सबसे पहले क्या कर लो आप python का course यहां से complete कर लो उसके बाद आपको क्या करना है आपको Kaggle पे जाना है मैंने link सभी courses के description में दे रखे है Kaggle पे जाओ Kaggle एक data scientists का online platform है जैसे competitive programming के बारे में आपको पता है तो जैसे hacker earth, code forces, code safe, sports वगारा बहुत अच्छे competitive programming के प्लेटफॉर्म्स हैं वैसे ही Kaggle एक online platform है data scientists के लिए यहाँ पे hackathons होते हैं data science के या फिर यहाँ पे आपको बहुत अच्छे-चे kernels मिल जाएंगे, notebooks मिल जाएंगे खुद को prepare करने के लिए साथ में ही Kaggle जो है बहुत अच्छे-चे micro courses प्रोवाइड कर रही है भी बिलकुल free में यह courses बिलकुल free में हैं और I am damn sure इन से अच्छा micro course आपको कहीं नहीं मिलना है वाला है क्योंकि जो Kaggle है one of the best platform for the data scientists है आपको python, machine learning, intermediate machine learning, data visualization, pandas, feature engineering, deep learning, intro to SQL, advanced SQL, फिर geospatial analysis, micro challenges machine learning के courses, natural language processing के courses, reinforcement learning के भी courses यहां पे हैं और इक courses बिलकुल free में है micro courses हैं आपको बहुत अच्छे से आप fastest and fun way में इन courses को कर सकते हो और machine learning बहुत ही असानी से सीख सकते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है python programming language का course करना है solo learn से दिन after आपको जो जो यहां से course अच्छा लगे जो आपके लिए better हो सके Kaggle से उस micro course को कर लो उसके बाद आपको क्या करना है एक platform है cognitive classes cognitive classes पर आना है यहां पर यहां पर बहुत ही अच्छे courses cognitive classes पर IBM के भी courses है और भी courses है तो यहां पर एक आपको जैसे मैं बता दे रहा हूं free के courses मिलते हैं सभी के सभी आप python से related courses कर सकते हो data science से related course कर सकते हो machine learning से related courses कर सकते हो या फिर other courses यहां पर हैं जैसे blockchain से related courses है या फिर यहां पर देख सकते हो cloud से related robots से related यह सारे courses कर सकते हो बट हमारा main focus होना चाहिए जो data visualization है जो data science का parts है या फिर deep learning का course है हम क्योंकि इसमें machine learning की बात कर रहे हैं तो यह courses बिलकुल free में मिल रहा है अगर आपको यहां पर learning paths देख के अगर आप उनकी courses करना चाते हो तो वहां से भी कर सकते हो तो जैसे यहां पर learning paths के बारे में हम देखे तो यह deep learning का learning path है यह data science का है तो ऐसे आप learning path से भी select कर सकते हो तो जो भी machine learning के courses हो यहां से आप free में कर सकते हो तो guys अगर आपको machine learning सीखना है आप machine learning engineer बनना चाहते हो सा यहां पर आपको बीडियो पसंद आई हो अगर आपको और कोई रिक्मेंडिशन देना हो या फिर सब्सक्राइब क्योंकि यही बस अगर ऑगर अगर आप चैनल पर नयहीं हो और चैनल को आपने सब्सक्राइब करetes, कि मैं स्टूडेंट्स के लिए बहुत वी ऐसम वीडियो बनाता हूं मैं चाहता हूं कि जितने भी free online resources हैं जिनके बारे में आपको नहीं पता है मैं आपको बता सकूँ साथ में internships से related jobs से related मैं बहुत अच्छे चे वीडियो बनाने की कोजिस करता हूँ तो guys I hope आपको वीडियो पसंद आई हो चैनल को subscribe कर देना वीडियो को share कर देना यह बहुत ही helpful हो सकता है आपके classmates वगरे के लिए आपके colleagues के लिए तो guys मिलेंगे नए वीडियो में नए topic के साथ तब तक के लिए bye bye have a good day stay home stay safe and keep learning